नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस न्यू वीडियो में। इस वीडियो के थ्रू हम लोग जीके के important question डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपके सारे एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो बढ़ते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है आपका, Kaziranga national park is located in which state. बताना आपको काजीरंगा नेशनल पार्क भारत के कौन से राज्य में है। तो देखिए काजीरंगा नेशनल पार्क आपके असम राज्य में है। Option number B is the correct answer. और अगर बात करें कि Kaziranga national park is famous for, तो देखिए ये फेमस है आपका वन हॉर्न्ड राइनासोरस, एक सींग वाले राइनासोरस के लिए ये फेमस है। चलिए अगला question, which state is known as spice garden of India. यहाँ पे आप सिटी का जगह स्टेट कर लो। Which state is known as spice garden of India, मसालों का बागीचा कौन से राज्य को कहते हैं? तो देखिए मसालों का बागीचा कहते हैं हम केरल को। Option number A is the correct answer. अगला क्वेश्चन है आपका, which state has highest literacy rate according to 2011 census. 2011 के जनगणना के अनुसार कौन से स्टेट की सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट है, मतलब कहाँ कौन से स्टेट के लोग सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं। तो देखिए ये स्टेट है आपका ऑप्शन नंबर ए केरल, जहाँ में 94% लोग पढ़े लिखे हैं उस स्टेट के। Which state has lowest literacy rate according to 2011 census. 2011 के जनगणना के अनुसार सबसे कम लिटरेसी रेट कौन से स्टेट की है? तो देखिए सबसे कम लिटरेसी रेट है बिहार की, जो बस 66% है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a group of star is known as, a star के ग्रुप को क्या कहते हैं? गैलेक्सी, यूनिवर्स, सैटेलाइट या फिर प्लैनेट। तो देखिए स्टार का जो ग्रुप होता है ना उसको हम कहते हैं ऑप्शन नंबर ए गैलेक्सी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, the study of universe is known as, universe के अध्ययन को क्या कहते हैं? देखिए स्टडी ऑफ यूनिवर्स को कहते हैं ऑप्शन बी कॉस्मोलॉजी। अगला क्वेश्चन है, which planet is known as red planet, लाल ग्रह किसको कहते हैं? Option number D Mars. अगला क्वेश्चन है, uniform civil code is related to which article. Uniform civil code का संबंध कौन से आर्टिकल से है? तो देखिए इसका संबंध है option number C article 44। Next question, single citizenship is borrowed from which country. देखिए सिंगल सिटीजनशिप का मतलब हुआ कि अगर आप भारत देश में रह रहे हो तो आपको भारत की ही नागरिकता मिलेगी। ऐसा नहीं कि अगर आप यूएसए जा रहे हो आप सोचते हो कि मुझे यूएसए की भी नागरिकता मिल जाए, तो ऐसा नहीं है। अगर आपको यूएसए की नागरिकता लेनी है तो आपको भारत की नागरिकता रद्द करनी पड़ेगी, तब आप वहाँ की नागरिकता ले सकते हो। अगर आपको भारत का सिटीज़न बन के रहना है तो बस आप यहाँ की ही नागरिकता लेके रह सकते हो। तो ये पूछ रहा है कि सिंगल सिटीजनशिप का जो है कानून ये कहाँ से लिया गया? तो देखिए ये लिया गया आपका यूके से, यूनाइटेड किंगडम से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the minimum age of president? राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो देखिए राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु होनी चाहिए 35 साल और राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? 5 साल का। अभी कौन है present? Draupadi Murmu. Draupadi Murmu second women president. और फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट कौन थी ये भी आपको याद रखना है। तो ये थी आपकी प्रतिभा पाटिल, प्रतिभा पाटिल। और ये हैं Draupadi Murmu second women president. चलिए अगला question, what is the minimum age of prime minister? अभी आपने प्रेसिडेंट का मिनिमम एज देखा कितना था? 35। तो आपको प्राइम मिनिस्टर का मिनिमम एज मतलब न्यूनतम आयु बताना है। तो देखिए प्राइम मिनिस्टर की न्यूनतम आयु होती है 25 और इनका टेन्योर भी 5 साल का ही होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, which is the smallest country in the world? दुनिया का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो देखिए दुनिया का सबसे छोटा देश है आपका option number D Vatican City. अगला क्वेश्चन है, what is the capital of Saudi Arab? Saudi Arab की कैपिटल क्या है? सऊदी अरब की कैपिटल है रियाद, ऑप्शन नंबर ए। इसका भी मैं बता देता हूँ, पेरिस जो है वो फ्रांस की कैपिटल है, London UK United Kingdom, Quito Ecuador, Quito Ecuador की कैपिटल है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, who is the author of the test of my life? The test of my life के ऑथर कौन है? तो देखिए the test of my life के ऑथर हैं ऑप्शन नंबर डी युवराज सिंह। अगला क्वेश्चन है, playing it my way it's an autobiography of. देखिए ऑटोबायोग्राफी का मतलब होता है खुद से लिखा गया, तो प्लेइंग इट माई वे किन्होंने लिखा खुद से अपने बारे में? तो देखिए ये बुक है, लिखा है सचिन तेंदुलकर, जिनको गॉड ऑफ क्रिकेट बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, Rajghat is the memorial place of which famous personality? जो भी क्वेश्चंस मैंने आपके लिए सेलेक्ट किए हैं, मैंने आपके लिए 50 क्वेश्चन सेलेक्ट किया है, तो सारे क्वेश्चन आपके लिए हेल्पफुल हैं। अगर आपको आते भी हैं तो आप एक बार देख लो, 10 मिनट में आपका कुछ जाएगा नहीं, लेकिन आपको बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा, तो आप देख लो। Rajghat is the memorial place of which famous personality? तो देखिए राजघाट जो है वो महात्मा गांधी का मेमोरियल प्लेस है। चलिए अगला question, Vijay Ghat is the memorial place of which famous personality? अभी राजघाट देखा आपने, अब आपको बताना है विजय घाट कौन से, किनका मेमोरियल प्लेस है। तो देखिए ये है लाल बहादुर शास्त्री, ऑप्शन डी। अगला question, where is the headquarter of International Labour Organization, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है I L O. तो आपको बताना है I L O का हेडक्वार्टर कहाँ है। तो देखिए I L O का हेडक्वार्टर है ऑप्शन नंबर सी जेनेवा में। और इसकी स्थापना कब हुई? तो साल 1919 में इसकी स्थापना हुई। चलिए अगला question, where is the headquarter of Food and Agricultural Organisation, जिसको यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म एफ ए ओ लिखा हुआ है। बताना है आपको फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है। तो देखिए इसका हेडक्वार्टर है आपका रोम। रोम क्या है? इटली की कैपिटल होती है रोम। तो यहीं पे इसका हेडक्वार्टर है और इसकी स्थापना हुई साल 1945 में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Where is the headquarter of Eastern Command of Indian Air Force? Eastern Command का हेडक्वार्टर कहाँ है इंडियन एयरफोर्स का? तो देखिए एयरफोर्स के ईस्टर्न कमांड का हेडक्वार्टर है शिलोंग में। Next question is where is the headquarter of training command of Indian Air Force? Indian Air Force का जो ट्रेनिंग कमांड है उसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो देखिए उसका हेडक्वार्टर है आपका ऑप्शन नंबर डी बेंगलुरु। अगला क्वेश्चन है Dhanvantari award is related to which field? Dhanvantari award कौन से किस फील्ड से संबंधित है? तो देखिए धन्वंतरी अवार्ड जो है ये संबंधित है आपका मेडिसिन से और इस अवार्ड की स्थापना हुई साल 1972। Next question is Rangaswamy cup is related to which sport? Rangaswamy cup का संबंध कौन से खेल से है? ऑप्शन नंबर सी इसका संबंध हॉकी से है। अगला क्वेश्चन है Santosh trophy is related to which sport? Santosh trophy का संबंध कौन से खेल से है? Right answer option number B football. अगला क्वेश्चन है what is the tagline of Security and Exchange Board of India, जिसको शॉर्ट फॉर्म में सेबी बोलते हैं। आपको बताना है इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, सॉरी इसका टैगलाइन बताना है आपको, मैं हेडक्वार्टर भी बताऊंगा और कौन से वर्ष में इसकी स्थापना हुई ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए पहले आप इसका देख लो कि टैगलाइन क्या है। इसका टैगलाइन है ऑप्शन नंबर सी हर इन्वेस्टर की ताकत। सेबी का जो है टैगलाइन है हर इन्वेस्टर की ताकत और इसकी स्थापना हुई 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे और इसकी हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसकी हेडक्वार्टर है आपका मुंबई में। चलिए याद रखना है। और हर इन्वेस्टर की ताकत is the tagline of SEBI. Next question, Indian Navy Day is celebrated on, आपको बताना है इंडियन नेवी डे कौन से दिन सेलिब्रेट किया जाता है? फर्स्ट फरवरी को इंडियन कोस्ट गार्ड डे, जिसका शॉर्ट फॉर्म आईसीजी होता है, तो मैं यही लिख रहा हूँ। अगला है 15 जनवरी को, तो इंडियन आर्मी डे सेलिब्रेट किया जाता है 15 जनवरी को। 8 अक्टूबर को Indian air force day celebrate किया जाता है। अब कौन सा बच गया? 4 दिसंबर बच गया ना, तो इंडियन नेवी डे जो है वो 4 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है, याद रखना है आपको।
8 October Indian Air Force Day, 15 January Indian Army Day and 1 of February Indian Coast Guard Day. चलिए अगला question, when was World Earth Day celebrated? When was World Earth Day celebrated? World Earth Day किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है? तो देखिए ये सेलिब्रेट किया जाता है 22 ऑफ अप्रैल। अगला क्वेश्चन है, where is Sabarmati Ashram located? Where is Sabarmati, बताना है आपको साबरमती आश्रम कहाँ है। देखिए साबरमती आश्रम इसका नाम पड़ा है, साबरमती नदी है, तो वो कौन से शहर के किनारे है? तो अहमदाबाद शहर के किनारे साबरमती नदी है, आपको ये भी याद रखना है। क्वेश्चन आता है Ahmedabad city is situated on the bank of which river? Ahmedabad शहर कौन से नदी के किनारे बसा है? तो अहमदाबाद शहर आपका साबरमती नदी के किनारे बसा है, ये आपको याद रखना है, तो आपको अपने आप याद हो जाएगा कि अहमदाबाद का संबंध साबरमती आश्रम से है। सिंपल क्वेश्चन है। चलिए अगला question, where is the headquarter of income tax department? Income tax department का हेडक्वार्टर आपको बताना है। Option number B New Delhi में है इसका हेडक्वार्टर और इसकी स्थापना हुई साल 1861 में। चलिए अगला question, botanical garden is located in, बताना है आपको बोटेनिकल गार्डन जो है वो कहाँ है? तो देखिए बोटेनिकल गार्डन है आपका ऑप्शन नंबर डी कोलकाता। अगला क्वेश्चन है, Pandit Shiv Kumar Sharma is related to which musical instrument? Pandit Shiv Kumar Sharma का संबंध कौन से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से है? इनका संबंध है ऑप्शन नंबर सी सितार से। अगला क्वेश्चन है, Pandit Ravishankar is related to which musical instrument? Pandit Ravishankar is related to which musical instrument? तो देखिए पंडित रविशंकर जो हैं ये रिलेटेड हैं आपके ऑप्शन नंबर सी सितार से। और इनका मैंने क्या बताया था आपको, पंडित शिव कुमार शर्मा का हम्म, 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 ऑप्शन नंबर डी होगा, सॉरी संतूर। ठीक है, आप देख लेना, संतूर से रिलेटेड है पंडित शिव कुमार शर्मा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, Bihu festival is celebrated in which state? Bihu Bihu का त्योहार कौन से राज्य में सेलिब्रेट किया जाता है? तो देखिए ये सेलिब्रेट किया जाता है आपका option number C Assam. Next question, Hornbill festival is celebrated in which state? बताना आपको हॉर्नबिल त्योहार कौन से राज्य में मनाया जाता है? Option number D Hornbill is celebrated in Nagaland. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, Giddha and Bhangra is the folk dance of which state? Giddha और भांगड़ा कौन से राज्य का लोक नृत्य है? तो ये है आपका भांगड़ा, तो आपको पता होगा, अगर गिद्धा नहीं पता होगा तो भांगड़ा तो पता होगा ना। Option number C Punjab. Next question, who was the first man to go to North Pole? पहले व्यक्ति जो नॉर्थ पोल पे गए।
तो ये पहले व्यक्ति हैं आपके option number A Robert Peary. Next question is who was the first man to go to South Pole? North Pole पे जाने वाले पहले व्यक्ति हैं रॉबर्ट पीरी, और साउथ पोल की बात करें तो Roald Amundsen is the first person to go to South Pole, option B. अगला क्वेश्चन है बी ए टी स्टैंड्स फॉर, मतलब सिंपल क्वेश्चन है, बी ए टी का आपको फुल फॉर्म बताना है। तो देखिए वी ए टी का फुल फॉर्म है option number C value added tax. चलिए अगला क्वेश्चन है which of the following is related to tennis. इनमें से टेनिस का संबंध, इनमें से जो कप देख रहे हो, ट्रॉफीज देख रहे हो, तो टेनिस का संबंध किससे है? Santosh trophy, Davis cup, Durand cup या फिर टाटा कप। तो देखिए टेनिस का संबंध option number B Davis cup से है। अगला क्वेश्चन है first Commonwealth Games held in which year. पहला कॉमनवेल्थ गेम कौन से, मतलब कहाँ पे खेला गया, कौन से साल में खेला गया? तो ये खेला गया आपका ऑप्शन नंबर बी साल 1930 में। कहाँ खेला गया? तो ये खेला गया आपका Hamilton Canada. Hamilton Canada. Canada की कैपिटल क्या होती है? कनाडा की कैपिटल होती है ओटावा, और यहाँ की करेंसी होती है कैनेडियन डॉलर। चलिए 40 क्वेश्चन कर लिए हमने, अब बस आपके 10 क्वेश्चंस बचे हुए हैं, जल्दी से कर लेते हैं इनको भी। और वीडियो अच्छा लग रहा है आपको तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। और बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि मैं S S C M T S की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, S S C M T S, या फिर और भी बहुत लोग करते हैं कि मैं इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहा हूँ। तो ये मैं सारे के लिए बना रहा हूँ, ऐसा नहीं कि एम टी एस वालों के लिए है, इसके लिए नहीं है। तो आप जिस भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो ये आपको सारे एग्ज़ाम्स में हेल्पफुल हो मिलेगा आपको। चलिए आपको बताना है निशात बाग जो है वो कहाँ है, बताइए जल्दी से निशात बाग कहाँ है। तो देखिए निशात बाग जो है ये आपका श्रीनगर में है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है which state separate Australia and Tasmania. Which state separate Australia and Tasmania. तो देखिए ये सेपरेट करता है आपका कौन सा स्टेट है, ऑप्शन बी बास स्ट्रेट। अगला क्वेश्चन है which one of the following is not a permanent lake. इनमें से कौन सा जो है वो परमानेंट लेक नहीं है, टेम्पोररी लेक है। तो देखिए ये लेक है आपका option number B Laya lake. अगला क्वेश्चन है coral reef are not found in which of the following region. इनमें से कौन सा जगह पे कोरल रीफ मतलब मूंगा चट्टान नहीं पाया जाता है? ये हो जाएगा option C Gulf of Cambay. अगला क्वेश्चन है which is the largest lake in the world. World का सबसे लार्जेस्ट लेक कौन सा है? तो देखिए वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट लेक की बात करें तो ये है आपका Caspian Sea, option D. Next question, the study of atmospheric phenomena is known as. Atmospheric phenomena के अध्ययन को क्या कहते हैं?
वातावरण और उसकी घटनाएं के अध्ययन को क्या कहते हैं, ये आपको बताना है। तो कहते हैं हम ऑप्शन नंबर डी मेट्रोलॉजी। अगला क्वेश्चन है, the scale use recording weather condition is known as. Weather condition को रिकॉर्ड करने के लिए कौन से स्केल का यूज़ किया जाता है? तो ये स्केल सेंटीग्रेड है जिसको यूज़ किया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, yeast is important source of. देखिए ये जो यीस्ट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है किसका? प्रोटीन का। इससे सप्लीमेंट्स भी बनते हैं, जो जिम करते हैं उनको पता होगा। और वैसे ये इंपॉर्टेंट सोर्स कौन से विटामिन का है, तो ये मैं आपको बता देता हूँ, option number B vitamin B. चलिए अगला question, how many members are elected in Lok Sabha from the union territory. Lok Sabha में केंद्र शासित प्रदेश से कितने मेंबर को इलेक्ट किया जाता है? तो देखिए लोकसभा में 20 मेंबर को यूनियन टेरिटरी से इलेक्ट किया जाता है और 530 मेंबर को स्टेट से इलेक्ट किया जाता है और 2 मेंबर जो हैं वो एंग्लो इंडियन से प्रेसिडेंट के द्वारा चुना जाता है। ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है इस सीरीज़ का। अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लगी है तो आप मुझे कमेंट में बताना, आपके लिए ये मैं 5 से 10 सीरीज़ करवा दूंगा और 1000 क्वेश्चन हो जाएंगे तो यार आपके लिए बहुत ज़्यादा सफिशिएंट हो जाएगा। Total number of high courts in India बता दो आप, सिंपल सा क्वेश्चन है, टोटल कितने हाई कोर्ट्स हैं भारत में? तो टोटल हाई कोर्ट की बात करें तो अभी प्रेजेंट में 25 हाई कोर्ट है और सबसे पुराना हाई कोर्ट है आपका कौन सा? Calcutta high court, Calcutta high court. तो चलिए वीडियो का यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा और हमारे चैनल पे अगर आप नए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करके जाएं।